Welcome to studykar. दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे 3 सितंबर 2024 के मोस्ट important current affairs के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जोड़ देखेगा। पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेरिस पैरालंपिक 2024 में नितेश कुमार ने किस खेल में गोल्ड मेडल जीता है? आंसर हो जाएगा बैडमिंटन। तो बैडमिंटन में नितेश कुमार ने कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड मेडल जीता है। इस बात को आपको नोट कर लेना है। तो बैडमिंटन के मेंस सिंगल्स की एस एल थ्री कैटेगरी में उन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया है और यह भारत के लिए पेरिस पैरालंपिक का दूसरा गोल्ड मेडल है। इससे पहले अवनी लेखरा ने गोल्ड मेडल जीता था। दोस्तों, अगर हम नितेश कुमार की बात करें तो उन्होंने ग्रेट ब्रिटेन के डेनियल बेथेल को हराया है। नितेश कुमार का जन्म हुआ है राजस्थान में और वह वर्तमान में हरियाणा में रहते हैं। दोस्तों, नितेश कुमार ने पैरा बैडमिंटन वर्ल्ड चैंपियनशिप 2024 में अभी हाल ही में ब्रॉन्ज मेडल जीता था। तो ये उनके बारे में आप जानकारी नोट कर लें। अच्छा, ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक 2024 की बात करें तो इस बार इसका सत्रहवां संस्करण आयोजित किया जा रहा है। 28 अगस्त से 8 सितंबर 2024 तक इसका आयोजन किया जाएगा। इसका आयोजन फ्रांस की कैपिटल पेरिस में किया जा रहा है। मोटो है इसका गेम्स वाइड ओपन और इसमें 22 खेल आयोजित किए जाएंगे। शुभंकर क्या है? पैरालंपिक फ्रीज, जो कि फ्रीजियन कैप से प्रेरित है। और पेरिस पैरालंपिक 2024 के अंदर भारत के चौरासी खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया है, जिसमें से 32 महिला एथलीट हैं। तो ये फैक्ट आप नोट कर लें। आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। आप studykar के ऐप को डाउनलोड कर लें, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा paid course, e book, test series, daily current affairs की पीडीएफ, क्लास नोट, टेस्ट पास। तो टेस्ट पास की अगर हम बात करें तो भारत में जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम आयोजित किए जाते हैं उन सभी के लिए टेस्ट मिल जाएंगे और इस टेस्ट की वैलिडिटी होगी एक वर्ष की। तो आप यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं टेस्ट पास के माध्यम से। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन क्या है? रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2024 कितने लोगों को प्रदान किया गया है? आंसर हो जाएगा 5 लोगों को। तो दोस्तों, अभी हाल ही में एशिया के नोबेल पुरस्कार कहे जाने वाले रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2024 की घोषणा की गई है और इस बार 5 लोगों को यह प्रदान किया गया है। तो पहला नाम है वियतनाम के चिकित्सक गुयेन थी नोक फुओंग का। दूसरा नाम है फरबिजा फरहान का, जो कि इंडोनेशिया की हैं। तीसरा नाम है मियाजाकी हायाओ का, जो कि जापान के हैं। और चौथा नाम है रूरल डॉक्टर्स मूवमेंट का, जो कि थाईलैंड के डॉक्टर्स का एक समूह है। और पांचवा नाम है कर्मा फुंटसो का, जो कि भूटान के हैं। तो इन 5 लोगों को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2024 प्रदान किया गया है। दोस्तों, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार की अगर हम बात करें तो यह एशिया का सर्वोच्च सम्मान है और इसे नोबेल पुरस्कार के समकक्ष माना जाता है।
यह पुरस्कार एशिया क्षेत्र में परोपकार और सामाजिक सेवा के लिए व्यक्तियों या संगठनों को हर साल दिया जाता है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में फिलीपींस के तीसरे राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे की याद में की गई थी। ठीक है, तो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार फिलीपींस के तीसरे राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे की याद में दिया जाता है। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन हैं? आचार्य विनोबा भावे, जिन्हें उन्नीस सौ अंठावन में यह सम्मान प्रदान किया गया था। दोस्तों, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार को एशिया का नोबेल भी कहा जाता है। इस पॉइंट को आप जरूर नोट करिएगा। यह पुरस्कार हर साल छह क्षेत्रों में प्रदान किया जाता है: जनसेवा, सरकारी सेवा, पत्रकारिता, जनसंचार, सामुदायिक नेतृत्व एवं अंतर्राष्ट्रीय सद्भाव। तो इन छह क्षेत्रों में यह प्रदान किया जाता है। इस पुरस्कार में एक गोल्ड मेडल यानी स्वर्ण पदक दिया जाता है और इसके अलावा पचास हजार डॉलर की राशि भी प्रदान की जाती है। दोस्तों, भारत के 50 से अधिक व्यक्तियों को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिल चुका है, लेकिन हाल ही के वर्षों में जिनको मिला है उनको डिस्कस कर लेते हैं। जैसे अगर हम 2023 की बात करें तो रवि कन्नन आर को यह पुरस्कार प्रदान किया गया था, जो कि स्वास्थ्य देखभाल से संबंधित हैं। रवीश कुमार को 2019 में दिया गया था, जो कि एक पत्रकार हैं और वो उस समय एनडीटीवी से जुड़े हुए थे। और 2018 में भरत वाटवानी और सोनम वांगचुक को यह सम्मान दिया गया था। तो भरत वाटवानी का संबंध परेशान जीवन में स्वास्थ्य और गरिमा बहाल करने के लिए प्रदान किया गया था और सोनम वांगचुक को सामुदायिक प्रगति के लिए शिक्षा प्रदान करने के लिए यह पुरस्कार दिया गया था। और 2016 की अगर हम बात करें तो दो लोगों को यह सम्मान दिया गया था, बैजवाड़ा विल्सन को, जो कि एक मानवाधिकार कार्यकर्ता हैं, और थोडुर मदाबुशी कृष्णा को, जो कि कर्नाटक संगीत से संबंधित हैं। तो ये हैं हाल ही के वर्षों में रेमन पुरस्कार प्राप्त करने वाले भारतीय। अगला क्वेश्चन है, योगेश कथुनिया ने पेरिस पैरालंपिक 2024 में कौन सा मेडल जीता है? आंसर हो जाएगा सिल्वर मेडल। तो दोस्तों, योगेश कथुनिया का संबंध डिस्कस थ्रो से है, तो उन्होंने पेरिस पैरालंपिक के अंदर सिल्वर मेडल हासिल किया है। तो उन्होंने डिस्कस थ्रो की एफ फिफ्टी सिक्स स्पर्धा में बयालीस दशमलव दो दो मीटर का स्कोर करके ये सिल्वर मेडल हासिल किया है और यह उनका सीजन बेस्ट थ्रो भी है। इस पॉइंट को भी आप नोट कर लें। दोस्तों, जो एफ फिफ्टी सिक्स कैटेगरी होती है उसमें जो प्लेयर होते हैं वो बैठ कर के फील्ड इवेंट में भाग लेते हैं। योगेश कथुनिया की बात करें तो उन्होंने टोक्यो पैरालंपिक 2020 के अंदर भी सिल्वर मेडल हासिल किया था। अभी उन्होंने विश्व पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2024 में भी सिल्वर मेडल जीता हुआ है। योगेश कथुनिया का संबंध बहादुरगढ़ हरियाणा से है।
देखिए दोस्तों, पेरिस पैरालंपिक में अब तक जिसने जिसने मेडल जीते हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं, बाकी मेडल तो बहुत हो गए हैं, कुछ नाम डिस्कस करते हैं। जैसे अवनी लेखरा ने गोल्ड मेडल जीता है 10 मीटर एयर राइफल शूटिंग की एस एच वन कैटेगरी में। मोना अग्रवाल ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है 10 मीटर एयर राइफल शूटिंग की एस एच वन कैटेगरी में। प्रीति पाल ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है महिलाओं की 100 metre T thirty five category race में। मनीष नरवाल ने सिल्वर मेडल जीता है मेंस की 10 मीटर एयर पिस्टल की एस एच वन कैटेगरी में। और रूबीना फ्रांसिस ने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल के एस एच वन कैटेगरी में। तो ये मेडल भी आप नोट कर लें। अगला क्वेश्चन है, अमृतलाल मीणा किस राज्य के मुख्य सचिव बने हैं? आंसर हो जाएगा बिहार। तो बिहार राज्य के मुख्य सचिव कौन बने हैं? अमृतलाल मीणा। वह पूर्व कोयला सचिव हैं, यानी केंद्र सरकार में वो कोयला सचिव के रूप में भी काम कर चुके हैं। वह उन्नीस सौ नवासी बैच के ऑफिसर हैं। दोस्तों, हाल ही में बिहार के डीजीपी बनाए गए हैं आलोक राज। तो यहाँ पर आप आलोक राज को देख सकते हैं। अभी तक बिहार के डीजीपी कौन थे? आर एस भट्टी, यानी राजविंदर सिंह भट्टी। तो उनके स्थान पर आलोक राज को डीजीपी बनाया गया है बिहार का। इसके अलावा आर मल्लार वीजी को बिहार पुलिस अकादमी राजगीर का निदेशक बनाया गया है। तो ये हाल ही में कुछ नियुक्तियां की गई हैं। दोस्तों, बात आई है बिहार की, तो बिहार से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स डिस्कस कर लेते हैं। तो पटना में अभी हाल ही में एक पंगत कार्यक्रम आयोजित किया गया था, जिसमें बिहारी व्यंजनों को प्रमोट किया गया है। पटना हाईकोर्ट के न्यायाधीश बने हैं अरविंद सिंह चंदेल। दोस्तों, एक प्रसिद्ध पुस्तक है जिसका नाम है जब नदी बंधी, तो इसको किसने लिखा है? बिहार के सामाजिक कार्यकर्ता रणजीव ने। एनटीपीसी कहलगांव के द्वारा बिहार में 2.9 किलोमीटर की एक जियो पॉलीमर रोड बनाई गई है और यह प्रथम जियो पॉलीमर रोड है जो कि बिहार में बनाई गई है। सातवीं राष्ट्रीय रैंकिंग ओपन स्केटिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल किसने हासिल किया है? राधा कुमारी ने। और इनका संबंध किस खेल से है? स्केटिंग से। केंद्र सरकार में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री कौन बने हैं जिनका संबंध बिहार से है? तो चिराग पासवान बने हैं। केंद्र सरकार में केंद्रीय सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्री बने हैं जीतन राम मांझी, जो कि बिहार के पूर्व चीफ मिनिस्टर हैं। केंद्र सरकार में मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री बने हैं बिहार की तरफ से राजीव रंजन सिंह या ललन सिंह। दोस्तों, पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए भारतीय शूटिंग टीम में श्रेयसी सिंह का नाम चुना गया था। इनका संबंध बिहार के जमुई जिले से है। तो ये सभी फैक्ट आप नोट कर लें। बिहार की बेसिक जानकारी डिस्कस करते हैं तो बिहार का गठन हुआ था 22 मार्च 1912 को। कैपिटल क्या है इसकी? पटना। मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार, गवर्नर हैं राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। विधानसभा की 243, विधान परिषद की 75 और राज्यसभा की 16 और लोकसभा की 40 सीटें हैं।
दोस्तों, अब आप कमेंट बॉक्स में उन राज्यों के नाम बताइएगा जहां पर विधान परिषद है, ठीक है। तो ये आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बिहार की सीमा उत्तर प्रदेश, झारखंड, पश्चिम बंगाल और नेपाल से लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी को नवरत्न कंपनी का दर्जा दिया गया है? आंसर हो जाएगा एनएचपीसी लिमिटेड और एसजेवीएन लिमिटेड को। तो इन दोनों कंपनियों को अभी हाल ही में नवरत्न कंपनी का दर्जा दिया गया है, तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों। तो भारत सरकार के द्वारा एनएचपीसी लिमिटेड और एसजेवीएन लिमिटेड को नवरत्न कंपनी का दर्जा दिया गया है। इस प्रकार से अब इन दोनों कंपनियों को नवरत्न कंपनी का दर्जा मिलने के बाद इनकी जो वित्तीय स्वायत्तता है यानी फाइनेंशियल ऑटोनॉमी है वो और बढ़ जाएगी, यानी कि ये अपने हिसाब से मैनेजमेंट कर सकते हैं। नवरत्न कंपनी का दर्जा प्राप्त करने के लिए उस कंपनी को मिनी रत्न श्रेणी फर्स्ट का दर्जा प्राप्त होना चाहिए, यानी जिस कंपनी को मिनी रत्न श्रेणी फर्स्ट का दर्जा प्राप्त होता है उस कंपनी को नवरत्न कंपनी का दर्जा दिया जाता है। अगर हम बात करें एसजेवीएन लिमिटेड की, तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है? सतलज जल विद्युत निगम लिमिटेड। इसकी स्थापना 1988 में की गई थी। मुख्यालय इसका शिमला हिमाचल प्रदेश में है और यह कंपनी पन बिजली, पवन, सौर और बिजली पारेषण लाइनों के कारोबार से जुड़ी हुई है। और एनएचपीसी लिमिटेड की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है national hydro electric power corporation और यह जल विद्युत से जुड़ी हुई कंपनी है और इसकी स्थापना 1975 में की गई थी और यह केंद्रीय विद्युत मंत्रालय के अधीन काम करती है और इसका मुख्यालय फरीदाबाद हरियाणा में है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये भी पेरिस पैरालंपिक 2024 से रिलेटेड है। तो क्वेश्चन क्या है? पेरिस पैरालंपिक 2024 में निषाद कुमार ने हाई जंप इवेंट में कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों निषाद कुमार ने सिल्वर मेडल जीता है हाई जंप में। तो निषाद कुमार ने पुरुषों की टी फोर्टी सेवन कैटेगरी में हाई जंप इवेंट में सिल्वर मेडल जीता है। निषाद कुमार ने दो दशमलव शून्य चार मीटर की जंप लगा करके दूसरा स्थान हासिल किया था और यह इनका सीजन बेस्ट स्कोर है, यानी 2024 के सीजन का उनका बेस्ट स्कोर है ये। निषाद कुमार ने 2020 के टोक्यो पैरालंपिक के अंदर सिल्वर मेडल हासिल किया था। उनका संबंध किस प्रदेश से है? हिमाचल प्रदेश से। दोस्तों एक और नाम आपको याद रखना है, प्रीति पाल का। इन्होंने तो कमाल ही कर दिया है। इन्होंने दो ब्रॉन्ज मेडल हासिल कर लिए हैं पेरिस पैरालंपिक 2024 के अंदर। तो अभी उन्होंने 200 मीटर वीमेन्स की टी थर्टी फाइव कैटेगरी रेस में ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है। तो उन्होंने तीस दशमलव शून्य एक मीटर के पर्सनल बेस्ट टाइम के साथ तीसरा स्थान हासिल किया है। इससे पहले पेरिस पैरालंपिक 2024 के ही अंदर 100 मीटर रेस में उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। तो इस प्रकार से उन्होंने दो ब्रॉन्ज मेडल जीत लिए हैं पेरिस पैरालंपिक 2024 के अंदर।
और इसके अलावा आपको इनके बारे में क्या याद रखना होगा जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है कि वह ट्रैक इवेंट में भारत के लिए दो पैरालंपिक मेडल जीतने वाली पहली प्लेयर बन गई हैं। प्रीति पाल का संबंध किस स्टेट से है? तो इनका संबंध उत्तर प्रदेश से है। अगला क्वेश्चन है, अब तक का सबसे ज्यादा तापमान किस देश में दर्ज किया गया है? आंसर हो जाएगा ईरान। तो दोस्तों ईरान का जो दक्षिणी हिस्सा है वहां का एक गांव है, तो उसमें 28 अगस्त 2024 को बयासी दशमलव दो डिग्री सेल्सियस का तापमान दर्ज किया गया है, जो कि अब तक का सबसे ज्यादा तापमान है। ठीक है, तो ये पॉइंट आप नोट कर लें। यहाँ का औसांक रहा है छत्तीस दशमलव एक डिग्री सेल्सियस या संतानवे डिग्री फ़ारेनहाइट। तो ये पॉइंट आप नोट कर लें। दोस्तों यहाँ पर औसांक की बात हुई है, तो औसांक का मतलब क्या होता है? तो औसांक वह टेम्परेचर होता है जिस टेम्परेचर पर वायु पूरी तरह से सूख जाती है, यानी उसकी जो नमी होती है वो संघनित होकर के पानी में बदल जाती है और जो वायु होती है वो पूरी तरह से सूख जाती है। दोस्तों ये जो बयासी दशमलव दो डिग्री सेल्सियस तापमान रिकॉर्ड किया गया है, यह ईरान में डेरेस्टन हवाई अड्डे के पास एक मौसम स्टेशन के द्वारा दर्ज किया गया था। दोस्तों ईरान की बात हुई है तो ईरान की बेसिक जानकारी डिस्कस कर लेते हैं। ईरान की राजधानी क्या है? तेहरान। करेंसी क्या है? ईरानियन रियाल। यहाँ के सुप्रीम लीडर कौन है? अयातुल्लाह अली खामेनेई। राष्ट्रपति कौन है? मसूद पेजेस्कियान। ईरान का प्राचीन नाम क्या है? फारस। और ईरान की संसद को मजलिस ए सूरा ए इस्लामी या मजलिस बोला जाता है। और ईरान दुनिया का सबसे बड़ा शिया मुस्लिम देश है। और दोस्तों ईरान के बारे में आपको याद रखना है कि इसकी सीमा कैस्पियन सागर और हिंद महासागर दोनों से लगती है। और कैस्पियन सागर और हिंद महासागर के साथ अपनी सीमा साझा करने वाला विश्व का एकमात्र देश कौन है? ईरान। देखिए यहाँ पर आप मैप में ईरान को देख सकते हैं, ये है ईरान और यहाँ पर है कैस्पियन सागर और ये है हिंद महासागर। तो इन दोनों से सीमा लगती है किसकी? ईरान की। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पोषण माह 2024 की शुरुआत किस राज्य से की गई है? आंसर हो जाएगा गुजरात। तो हाल ही में केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने सातवें राष्ट्रीय पोषण माह 2024 का शुभारंभ किया है और इसकी शुरुआत की गई है गुजरात के गांधीनगर में स्थित महात्मा मंदिर से। दोस्तों यह जो राष्ट्रीय पोषण माह है ये 1 सितंबर से 30 सितंबर तक चलेगा। इस अभियान की शुरुआत देश भर में पोषण संबंधी जागरूकता और स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के लिए की गई है। यानी कि इस अभियान का उद्देश्य ये है कि जो पोषण संबंधी जागरूकता है वो अधिक से अधिक बढ़ाई जाए और स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के लिए लोगों को जागरूक किया जाए। पोषण अभियान की शुरुआत कब से की गई थी? 2018 से। और यह जो पोषण अभियान है ये महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अंतर्गत आयोजित किया जाता है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर गुजरात की बात हुई थी तो इसका गठन 1 मई 1960 को हुआ था। राजधानी है इसकी गांधीनगर, राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत, मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र भाई पटेल। और यहाँ के नेशनल पार्क कौन कौन है? Gir one national park, black buck national park, Vansda national park और समुद्री राष्ट्रीय उद्यान। ये सभी नेशनल पार्क गुजरात राज्य में है। गुजरात की लोकेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, एमेनुअल मैक्रॉन किस देश के राष्ट्रपति हैं जिन्हें ओलंपिक ऑर्डर से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा फ्रांस। तो फ्रांस के राष्ट्रपति एमेनुअल मैक्रॉन को अभी हाल ही में ओलंपिक ऑर्डर से सम्मानित किया गया है। यहाँ पर आप उन्हें देख सकते हैं। दोस्तों, जो ओलंपिक ऑर्डर सम्मान होता है ये अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के द्वारा प्रदान किया जाता है। अभी 2024 में भारतीय निशानेबाज अभिनव बिंद्रा को भी ओलंपिक ऑर्डर अवार्ड दिया गया था और अभिनव बिंद्रा यह सम्मान पाने वाले दूसरे भारतीय हैं। इससे पहले उन्नीस सौ तिरासी में पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को भी यह अवार्ड दिया जा चुका है। दोस्तों, अगर हम ओलंपिक ऑर्डर अवार्ड की बात करें तो यह इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है और यह पुरस्कार ओलंपिक मूवमेंट में विशेष योगदान के लिए दिया जाता है। इसकी शुरुआत 1975 से की गई थी। बात करते हैं इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की, तो यह एक गैर सरकारी खेल संगठन है। इसका मुख्यालय है लॉजेन, स्विट्जरलैंड में। इसकी स्थापना 23 जून अठारह सौ चौरानबे को की गई थी। इसका आदर्श वाक्य है सिटियस, अल्टीसियस, फोर्टियस और कम्युनिटर। आपको याद रखना है कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा ही हर चार साल में ओलंपिक खेलों का आयोजन करवाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, हॉकी महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी 2024 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? आंसर हो जाएगा बिहार। तो दोस्तों, हॉकी महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी 2024 का आयोजन बिहार के राजगीर में किया जाएगा और इसका आयोजन 11 नवंबर से 20 नवंबर 2024 तक किया जाएगा और इसका आयोजन राजगीर हॉकी स्टेडियम में किया जाएगा और इसमें भारत के साथ साथ चाइना, जापान, कोरिया, मलेशिया और थाईलैंड की टीमें शामिल हों। आगामी खेल प्रतियोगिताएं डिस्कस कर लेते हैं। तो क्रिकेट एशिया कप 2025 का आयोजन टी ट्वेंटी फॉर्मेट में भारत में होगा और 2027 में वनडे फॉर्मेट में बांग्लादेश में होगा। महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का आयोजन यूएई में किया जाएगा। पहले बांग्लादेश में होना था इसका आयोजन। और फिडे वर्ल्ड चैंपियनशिप मैच 2024 का आयोजन सिंगापुर में होना है। ओलंपिक ई स्पोर्ट गेम्स 2025 का आयोजन सऊदी अरब में होना है। और पुरुष एफआईएच हॉकी विश्व कप 2026 का आयोजन बेल्जियम और नीदरलैंड में होना है। और इसी प्रकार से महिलाओं का जो एफआईएच हॉकी विश्व कप 2026 है ये भी बेल्जियम नीदरलैंड में होना है। एएफसी महिला एशियाई कप 2026 की मेजबानी ऑस्ट्रेलिया के द्वारा की जाएगी। चलिए अब हम कल के Current Affairs के क्वेश्चन एक बार रिवाइज कर लेते हैं।
डूरंड कप 2024 का टाइटल किसने जीता है? नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड की टीम ने। पेरिस पैरालंपिक 2024 में रूबीना फ्रांसिस ने कौन सा मेडल जीता है? Bronze medal. National award to teachers 2024 के लिए कितने शिक्षकों का चयन किया गया है? 16 है। अमीर महतो किस राज्य के पहले ट्रांसजेंडर हैं जिन्हें कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर यानी सीएचओ नियुक्त किया गया है? झारखंड। किस एयरपोर्ट पर भारत का सबसे बड़ा एरो लाउंज लॉन्च किया गया है? कोचीन एयरपोर्ट पर। उत्तर प्रदेश सरकार किन दो शहरों के बीच एक औद्योगिक शहर डेवलप करेगी? झांसी, कानपुर। भारतीय सेना ने भूतपूर्व सैनिकों और उनके परिवारों की सहायता के लिए कौन सा प्रोजेक्ट शुरू किया है? प्रोजेक्ट नमन। हाल ही में उप वायुसेना अध्यक्ष कौन बने हैं? तेजिंदर सिंह। भारत के पहले प्रदूषण नियंत्रण पोत को लॉन्च किया गया है, इसका नाम क्या है? समुद्र प्रताप। आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में हम संविधान की अनुसूचियां डिस्कस करेंगे। तो पहली अनुसूची में देश और 28 राज्यों का उल्लेख किया गया है। दूसरी अनुसूची में वेतन, भत्ते और पेंशन का उल्लेख किया गया है। तीसरी अनुसूची में शपथ संबंधित उल्लेख किया गया है। चौथी अनुसूची में राज्यसभा की सीटों का उल्लेख किया गया है। पांचवी अनुसूची में अनुसूचित जाति और जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन का उल्लेख किया गया है। और छठी अनुसूची में असम, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम का जनजातीय प्रशासन बताया गया है। सातवीं अनुसूची में केंद्र और राज्यों के बीच शक्ति का बंटवारा किया गया है। आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है। नौवीं अनुसूची में भूमि सुधार संबंधित प्रावधान किए गए हैं। दसवीं अनुसूची में दल बदल संबंधित प्रावधान किए गए हैं, जिनको बावनवें संविधान संशोधन 1985 के द्वारा जोड़ा गया था। ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायतों का प्रावधान है, जिन्हें तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के तहत जोड़ा गया था। बारहवीं अनुसूची में नगर निकायों का प्रावधान है, जिन्हें चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ बानवे में जोड़ा गया था। तो ये है भारतीय संविधान की अनुसूचियां। दोस्तों, कल के Current Affairs में आपसे पूछा गया था कि भारतीय सेना के वर्तमान में प्रमुख कौन है, तो वो हैं उपेंद्र द्विवेदी। तो लगभग सभी लोगों ने उपेंद्र द्विवेदी ही आंसर बताया हुआ है। आज का क्वेश्चन है आपके लिए, मसूद पेजेश्कियान किस देश के राष्ट्रपति हैं? जो भी इसका राइट आंसर हो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इसके अलावा studykar के ऐप को डाउनलोड कर लें, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। यहाँ पर आपको paid course, e book, test series ये सभी मिल जाएगा। और अगस्त 2024 के Current Affairs की जो Ebook है वो भी आपको ऐप पर ही मिल जाएगी। और ये Ebook मिलेगी आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में। तो काफ़ी important Ebook है आपके एग्जाम के लिए, तो इसे आप ऐप से प्राप्त जरूर कर लें।
पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। आपको टेलीग्राम पर जाना है और studykar ऑफिशियल सर्च करना है तो हमारा चैनल मिल जाएगा। उस चैनल को ज्वाइन कर लेंगे तो आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा। जनवरी 2024 से अगस्त 2024 तक के Current Affairs की Ebook भी आपको ऐप पर मिलेगी, जिसमें Current Affairs के 500 से अधिक एमसीक्यूज इंक्लूड किए गए हैं और ये Ebook भी आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में मिलेगी। दोस्तों, studykar के ऐप पर जब आप Test Series वाले ऑप्शन पर जाएंगे तो आपको daily current affairs का टेस्ट मिलेगा, तो आप टेस्ट को जरूर दीजिएगा, ये बिल्कुल फ्री है। इसके अलावा कुछ मॉक टेस्ट भी आपको वहां पर मिल जाएंगे। दोस्तों, Ebook वाले ऑप्शन पर जाएंगे तो आपको monthly current affairs, yearly current affairs और हाफ ईयरली current affairs के अलावा साइंस, पॉलिटी, हिस्ट्री, इन सभी की Ebook भी मिल जाएगी हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में। तो दोस्तों, आप हमारे व्हाट्सएप चैनल और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं, इनका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है।